Good morning students, this is Srishti Upadhyay, faculty of Praxis Vidyapeeth Rudhauli. बच्चों, आज भी हम लोग पढ़ेंगे popular beliefs and religious debates, chapter number eight of history, जिसमें मैंने आपको स्टार्टिंग में बता दिया था मेडिवल इंडिया में कैसे धर्म को लेकर के बातें हो रही थी, ठीक है। भक्ति आंदोलन के बारे में मैंने आपको बताया था और उसी को हम लोग कंटिन्यू करेंगे। उसमें हम लोग कुछ इंपॉर्टेंट भक्ति सेंट्स के बारे में पढ़ रहे थे, जिसमें रामानुज, रामानंद हम लोग पढ़ चुके थे। आज हम पढ़ेंगे बेटा चैतन्य, ठीक है। सो आप लोग अपने बुक को ओपन रखिए और मेरे साथ कंटिन्यू करिए। Chaitanya was an ardent devotee of Lord Krishna. अभी तक आप ऊपर देख रहे थे गुरु रामानंद जो थे वो किसके भक्त थे? भगवान विष्णु के। लेकिन ये जो चैतन्य है ये भी एक साधु हैं, ये भगवान कृष्ण के भक्त हैं। माना तो जाता है भगवान के ही रूप हैं, भगवान कृष्ण, भगवान राम, ये सब भगवान विष्णु के ही अवतार हैं। बट स्पेशली अगर बात करें भगवान के जिस रूप की वो पूजा करते थे वो कृष्ण रूप था, ठीक है। Who popularised bhakti in Bengal, Assam and Orissa. और उनकी भक्ति कहाँ कहाँ तक बहुत फेमस हो गई बेटा? तो Bengal, Assam and Orissa. He and his followers are credited to have composed a number of songs in praise of Lord Krishna sang during kirtans. Chaitanya Guru ji जो थे और उनके शिष्य, वो लोग फेमस थे भगवान कृष्ण के भजन गाने में। और भगवान कृष्ण की भक्ति किस फॉर्म में करते थे वो लोग? कीर्तन भजन गा करके, ठीक है। तो मोस्टली क्या करते थे वो लोग, बहुत सारा कीर्तन गाते थे और उसी से अपनी भक्ति को वो लोग प्रकट करते थे। तो क्या समझे आप लोग, ये जो चैतन्य है ये भी मेडिवल टाइम के एक हम कह सकते हैं भक्ति सेंट हैं, जो कि भगवान कृष्ण के भक्त हैं। उनकी भक्ति कहाँ कहाँ तक फेमस है तो असम, बंगाल और उड़ीसा। और बात करें वो कैसे अपने भक्ति को जाहिर करते थे, तो भगवान के कीर्तन किया करते थे वो और उनके फॉलोअर्स, मीन्स जो भी उनकी बातों को मानते थे, उनके धर्म के जो लोग अनुयायी थे। आगे बढ़ेंगे मीराबाई, ठीक है। मीराबाई कौन है? सो देखते हैं। Mirabai was a Rajput princess who was married into a royal family of Mewar. Mirabai एक राजपूत राजकुमारी थी, ठीक है, राजपूत खानदान की एक राजकुमारी थी जिनकी शादी हुई एक शाही परिवार में मेवाड़ के, ठीक है, मेवाड़ के एक राज परिवार में उनकी शादी हुई। She was a great devotee of Lord Krishna since her childhood. अब एक अलग बात है, वो राज, राजसी खानदान से थी, राजा की बेटी थी, राजा की बहू बनी, लेकिन एक स्पेशलिटी ये थी कि बचपन से ही वो भगवान कृष्ण की बहुत बड़ी भक्त थी।
She composed a number of rhymes, ठीक है, यहाँ यहाँ पे होना चाहिए, या hymns in praise of Krishna which are popularly known as Meera's bhajan. उन्होंने बहुत सारे ऐसे लाइंस बना रखे थे, बहुत सारे गाने बना रखे थे भगवान कृष्ण के लिए, जिसको एक साथ कहा जाता है पॉपुलरली मीरा के भजन, ठीक है। The fact that Mirabai, a princess, became a disciple of Ravidas who belonged to an untouchable caste shows her complete negation of the caste system. चूँकि मीरा क्या थी, एक राजपूत खानदान की बहू थी, राजपूत खानदान की बेटी थी, बट वो बन क्या गई, संत रविदास की चेली बन गई कह सकते हैं, उनके डिसाइपल बन गई, उनकी शिष्या बन गई, ठीक है। और रविदास क्या थे, ये लोअर कास्ट से आते थे, निचले जाति से आते थे। अब उस टाइम पे जातिगत प्रथा तो बहुत तेज़ी से थी, कास्ट सिस्टम बहुत तेज़ी से चल रहा था, तो इस वजह से बहुत सारे इनके विरोध हुए। क्यों विरोध हुए? क्योंकि पहली बात तो ये घूम घूम के ऐसे भजन कर रही थी जो कि एक राजा की बेटी को नहीं शोभा देता था, एक राजा की बहू को नहीं शोभा देता था। साथ ही साथ ये इन्होंने जो सबसे बड़ा विरोध का काम क्या कर दिया लोगों के अनुसार कि ये रविदास की शिष्या बन गई, ठीक है, और जो कि क्या थे, लोअर कास्ट से बिलोंग करते थे। तो इन्होंने कास्ट सिस्टम को तोड़ा। Her songs challenge the rigidities of upper caste, और उनके जो गाने हुआ करते थे, जो भजन हुआ करते थे या उनके जो भी क्रियाकलाप थे, वो कास्ट सिस्टम के अपर कास्ट मतलब जो ब्राह्मण हुआ करते थे, जो क्षत्रिय हुआ करते थे, उनके रिजिडिटी को चैलेंज करते थे। मीन्स वो क्या थी, एकदम उनको कहा जाता है एकदम भक्ति में वो लीन हो चुकी थी, ठीक है। तो उन्हें जाति पाति से कुछ भी नहीं मतलब था। तो ये हो गया बेटा मीराबाई के बारे में। अब पढ़ेंगे हम लोग Surdas. Surdas was also a devotee of Lord Krishna. Surdas भी भगवान कृष्ण के भक्त थे। He was born blind, ठीक है, तो वो अंधे ही पैदा हुए थे, मीन्स पैदा हुए थे तो भी वो अंधे ही थे। He compose many dohas और कपलेट्स, ठीक है, which became very popular. His poem are compiled in the Sur Sagar. उन्होंने बहुत सारे दोहे, बहुत सारे चौपाइयाँ लिखी हैं। किसने? सूरदास जी ने। और आपने भी हिंदी में पढ़ा होगा सूरदास के दोहे, है ना। और उनके सारे दोहों को अगर एक साथ आपको देखना है तो आप सूरसागर में देख सकते हैं। तो सूरसागर सूरदास जी की एक रचना है। तो सूरसा सूरदास भी कौन है बेटा? ये भगवान कृष्ण के भक्त हैं। तो आप कुछ इंपॉर्टेंट भक्ति सेंट्स के बारे में पढ़ रहे हो, इसको याद रखिएगा। नेक्स्ट है Tulsidas. Tulsidas was a devotee of Ram. Tulsidas कौन थे? भगवान राम के भक्त थे। He also composed a number of dohas. उन्होंने भी बहुत सारे दोहे बनाए थे। He wrote the Ramcharitmanas and Hanuman Chalisa. Tulsidas ji ने क्या लिखा था? रामचरितमानस और हनुमान चालीसा। तो ये हम लोग क्या पढ़ रहे हैं? हमने रामानुज के बारे में देखा, रामानंद के बारे में देखा, चैतन्य के बारे में, Mirabai, Surdas and Tulsidas. These are bhakti saints. ये सब क्या थे बेटा? भक्ति हम कह सकते हैं साधु संत थे, साधु महात्मा थे। और इनकी बातों को मान करके हम अलग-अलग हिसाब से, कुछ लोग राम भक्ति धारा के थे, कुछ लोग कृष्ण भक्ति धारा के थे, तो अलग-अलग तरह की भक्ति हो रही थी।
आगे पढ़ेंगे शंकर देव। शंकर देव के बारे में पढ़ लेते हैं। अब ऐसा नहीं है कि ये सारे मेडिवल पीरियड के ही थे, मध्यकालीन भारत में ही थे, बहुत पहले पहले थे। तुलसीदास जी बहुत पहले थे, ठीक है, सूरदास जी बहुत पहले थे, ठीक है। तो ऐसा नहीं कंसीडर करेंगे कि केवल ये 800 से 1800 तक ही आए, उसके पहले या उसके बाद में ये लोग नहीं थे, ठीक है। तो ऐसा नहीं कर सकते हम लोग। Shankar Dev, Shankar Dev was a poet. Shankar Dev एक कवि थे, ठीक है, playwright and a social religious reformer of Assam. ये कौन थे? ये नाटक लिखते थे, साथ ही साथ एक समाज सुधारक थे, धार्मिक धार्मिक समाज सुधारक थे, मतलब धर्म से रिलेटेड चीज़ों में ये सुधार करते थे। और कहाँ के थे? असम के थे। He is widely credited for ushering in the Bhakti movement in Assam. उन्होंने भक्ति से रिलेटेड बहुत सारे काम किए असम में। His literary and artistic contributions are living traditions in Assam today. आज भी उनके दिए हुए योगदान, जो उन्होंने कलाकारी के फॉर्म में, हम कह सकते हैं भक्ति से रिलेटेड अपने जो भी योगदान दिए हैं, वो आज भी असम में बहुत सम्मान से उसको रिस्पेक्ट दिया जाता है, बहुत ही ज़्यादा उस चीज़ों की इज्जत की जाती है। The religion he preached is practised by a large population and Sattras, ठीक है, monastery, uh, monasteries that is, uh, that he and his followers established continue to flourish the remain uh, to this day. तो आपको पता होगा असम की एक लैंग्वेज भी होती है सत्तरिया, और वहाँ पे एक प्रजाति भी होती है सत्तर्स। तो इन्होंने एक धर्म बनाया था और उस धर्म को कहा जाता था, और अपने उसी भाषा में, सत्तरिया भाषा में ही इन्होंने अपना बहुत सारा उपदेश दिया था बेटा, और उस चीज़ को आज भी बहुत सारे लोग मानते हैं, ठीक है। तो ये शंकर देव के बारे में हो गया। नेक्स्ट है सेंट्स ऑफ महाराष्ट्र। महाराष्ट्र के कुछ संतों के बारे में देखते हैं। अभी तो हम नॉर्थ इंडिया के संत देख रहे थे ना, कहाँ के देख रहे थे? नॉर्थ इंडिया के। अब हम देखेंगे saints of Maharashtra. Sant Namdev, Sant Tukaram, Guru Ramdas and Sant Dnyaneshwar were the Marathi saints who popularised the movement in Maharashtra. अब जितने भी संतों का नाम मैंने लिया, संत नामदेव, संत तुकाराम, गुरु रामदेव, रामदास, ठीक है, संत जनेश्वर, ये सब कौन थे बेटा? मराठी साधु संत थे जिन्होंने अपने धर्म का प्रचार किया महाराष्ट्र में। They composed a huge collection of songs, dohas and hymns in simple Marathi which appealed uh, to the people. उन्होंने बहुत सारे दोहे, बहुत सारे गीत, बहुत सारे हम कह सकते हैं सिंपल मराठी लैंग्वेज में बहुत सारी ऐसे रचनाएं रची जिससे लोगों के अंदर धर्म की भावना आती है जिसको सुन करके। These saints These saints rejected the idea of uh, renunciation and emphasized the importance of being a householder and uh, while continuing with their preaching. अब इन्होंने एक चीज़ को बताया कि ये जो घर बार छोड़ के लोग साधु महात्मा हो जाते हैं, इसी को नहीं हम भक्ति कह सकते हैं। आप घर पे रह करके, आप गृहस्थ जीवन जी करके भी साधु महात्मा का जीवन जी सकते हो। आप अपने परिवार का पालन पोषण भी करो, साथ ही साथ लोगों को उपदेश भी दो, भगवान की भक्ति कर सकते हो, ठीक है। तो ये इन लोगों में अच्छी बात थी। ऐसा नहीं कि आप पर्वत पे चले जाओ, बस वहीं पे राम राम करते रहो, उसी से सारी भक्ति मानी जाएगी, ऐसा कुछ नहीं था। और ऐसा इन सेंट्स का मानना भी था। The idea of worship of Vishnu gained ground in Maharashtra. भगवान विष्णु की पूजा का जो वो था, कह सकते हैं आइडिया, वो भी महाराष्ट्र में आया। तो they strongly condemned social differences based on birth which also. इसके अलावा बहुत सारे सोशल जो भी बुराइयां थी, सोशल बुराइयों को उन्होंने ख़त्म करने का काम किया कि जन्म से जो जातिगत भेदभाव होता है, ये सारी चीज़ें सही नहीं है। और कुल मिलाकर के बहुत सारे सामाजिक बुराइयों को उन लोगों ने हटाया, ठीक है। अब देखेंगे भक्ति पीरियड, a saga of literary development. अब आपको भक्ति पीरियड, भक्ति काल देखने को मिलेगा, जिस टाइम पे बहुत सारे सुधार हुए। The, the Bhakti period saw an outburst of regional literature in the form of poems, song, hymns, any, uh, anecdotes, etc. अब जो भक्ति पीरियड था, जो भक्ति काल था, ये बहुत सारे चीज़ों के फॉर्म में इसकी ओरिजिन हुई। जैसे कविताएं बना करके लोग लोगों को प्रेरित करते थे। ये सारी चीज़ें बनती क्यों थी? दोहे बनते थे, चौपाइयाँ बनती थी। आज भी बहुत सारे दोहे चौपाइयाँ हम लोग सुनते हैं, कविताएं सुनते हैं, उससे हमारे मन में एक भाव आता है, ठीक है। तो जो भी साधु महात्मा होते थे बेटा, ये बहुत सारे दोहे चौपाइयाँ बना बना करके लोगों को क्या करते थे, उसी फॉर्म में उपदेश देते थे, गा गा के सुनाते थे, जिससे लो, लोगों के मन में क्या हो, कुछ अच्छी भावना आए। तो फॉर्म लोगों को बताने का क्या फॉर्म था उनका, गाने गाना, कविताएं बनाना, ठीक है, दोहे चौपाइयाँ, ये सारी चीज़ें। The saints produce to preach their followers a language of their own, मतलब अपनी भाषा में अपने फॉलोअर्स को बताना। फॉलोअर्स मीन्स उनको मानने वाले, उनके अनुयायी, अनुयायी कह सकते हैं हम। The Alvars and Nayanars produced a rich volume of literature comprising songs, poems and hagiographics. बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है हैगियोग्राफिक्स। क्या होता है कि ये ऐसी चीज़ें होती हैं जो बहुत सारे फेमस लोग होंगे, बहुत सारे महान लोग होंगे जिसके जीवन की बातें लोगों में फॉलो की जानी चाहिए, जैसे भगवान राम, भगवान कृष्ण। तो इन सारे लोगों के जीवन की कथाओं को बताते थे, ठीक है। लोगों में इन सारे, इन सारे लोगों के लाइफ की बातों को बताना, पूरी आत्मकथा को सुना देना, साथ ही साथ गाना गा के बताना, पोएम गा करके बताना, इससे क्या होगा, लोगों पे एक अच्छा इम्पैक्ट पड़ेगा। तो इसे कहते थे बेटा हैजियोग्राफीज, ठीक है। हैजियोग्राफी मीन्स किसी महान व्यक्ति की आत्मकथा सुनाना किसी को। तो अलवर्स और नैनर्स आपने पहले पढ़ा था ना, ये दो भक्ति ग्रुप थे। भगवान शिव के एक लोग, एक ग्रुप हुआ करता था भक्त और दूसरा ग्रुप भगवान विष्णु का भक्त हुआ करता था। तो इनका काम क्या था, लोगों में प्रीच करना, लोगों को उपदेश देना, अच्छी बातें बताना। तो इस तरह से लोग बताते थे। Both Alvar and Nayanar saints, दोनों अलवर और नैनर सेंट्स का जो ग्रुप था, compiled songs in Tamil namely. तो ये लोग तमिल भाषा में अपने सॉन्ग्स को बनाते थे। जैसे नाम उसका था दिव्या, दिव्या प्रबंधम, देवाराम एंड तिवरकम, ठीक है बेटा। तो ये उनके नाम थे। Tulsidas compiled the Ramcharitmanas in Awadhi language which is spoken in eastern Uttar Pradesh. अब तुलसीदास जी ने रामचरितमानस को अवधी भाषा में लिखा था। तुलसीदास जी ने रामचरितमानस को अवधी भाषा में लिखा था, जो कि पूर्वी उत्तर प्रदेश में बहुत फेमस है और हर जगह है, पूरे इंडिया में इसकी बहुत रिस्पेक्ट होती है। इवन बाहर भी इसकी बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट होती है। एक धार्मिक ग्रंथ है हिंदू धर्म का। Surdas worshipper of Krishna compiled Sursagar, Sur Sara, Sur Saravali and Sahitya Lahari. तो सूरदास जी भगवान कृष्ण के भक्त थे, आप सबको पता है। तो इन्होंने भी अपनी कुछ रचनाएं रची हैं। कौन सी रचनाएं हैं? काव्य रचनाएं इनकी, सूरसागर, सूरसारावली एंड साहित्य लहरी, ठीक है। ये सूरदास जी की रचनाएं हैं। तो हिंदी के प्रोस्पेक्टिव से भी आपके लिए इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। तो तुलसीदास जी ने कौन कौन सी रचनाएं रची? रामचरितमानस, हनुमान चालीसा आपने पहले देखा था। और ये जो है सूरदास की, सूरदास की रचनाएं हैं Sursagar, Sursaravali and Sahitya Lahari. Kabir compose Sakhis and Dohas in simple Hindi which find mention in Adi Granth. Kabir ने भी बहुत सारे दोहे रचे और दोहों के उनके संग्रह को कहा जाता है साखी, ठीक है। साखी, शब्द रमैनी, ये तीन रचनाएं थी मेन जो कबीर दास जी ने रची थी। लेकिन इनमें क्या थे बेटा, दोहे थे। आपने भी कबीर के बहुत सारे दोहे पढ़े होंगे। तो दोहों का एक संग्रह था, कह सकते हैं इकट्ठा जो दोहों का फॉर्म था उसे साखी कहेंगे। तो कबीर ने सिंपल हिंदी भाषा में साखी में बहुत सारे दोहे लिख रखे थे जो कि आदि ग्रंथ में मेंशन है, ठीक है। Guru Angad compiled the preaching of Guru Nanak in the Adi Granth and organised Gurmukhi, the script of Punjabi language. Guru ये जो है, कह सकते हैं कि गुरु नानक जी हैं, गुरु अंगद जी जो हैं, ये गुरु नानक के उपदेशों को इन्होंने भी आदि ग्रंथ में गुरुमुखी भाषा में ऑर्गेनाइज किया है। और ये गुरुमुखी भाषा क्या है, पंजाबी भाषा। आगे देखेंगे इन्फो कैप्सूल में है जियोग्राफी, जिस लोग, जिन भी लोगों को नहीं समझ में आया होगा तो वो देख लें।
Hagiographies were the religious biographies of the lives of Alvars and Nayanars. मैंने बताया ना किसी महान व्यक्ति की आत्मकथा, तो ये जो हैजियोग्राफी होती थी ये अलवर्स एंड नैनर्स जो सेंट्स होते थे, इनका ग्रुप होता था ना भक्तों का, तो इन लोगों की आत्मकथाएँ होती थी जो कि इनके फॉलोअर्स आगे चल के जो भी लोग होते थे वो बताते थे लोगों में कि ऐसी इनकी आत्मकथा रही, इन्होंने शुरू से ये सारी काम किए, इतना सारा त्याग किया जिससे ये इतना ज़्यादा फेमस हुए, ठीक है। तो उससे लोगों के ऊपर एक अच्छा इम्पैक्ट पड़ता था। द तमिल शैव हैजियोग्राफी, जो तमिल भाषा का एक हैजियोग्राफी है, मतलब क्या होगा हैजियोग्राफी, मतलब नैन्नर या अलवर की आत्मकथा, Periya Puranam written during the thirteen century, ठीक है, narrates the history of each of the sixty three Nayanars. तो एक जो आपको यहाँ पे बताया गया कि ये एक हैजियोग्राफी है पेरिया पुराणम, ये थर्टीन सेंचुरी में लिखा गया एक हैजियोग्राफी है जो कि बताता है कि कैसे 63 नैनर्स की हिस्ट्री थी, कैसे उनका लाइफ था, कैसे वो रह रहे थे। किसी की आत्मकथा में आपको क्या पता चलता है कि जन्म से लेकर के डेथ तक उसकी क्या स्टोरी रही होगी, क्या कहानी रही होगी, उसका क्या लाइफ स्टाइल रहा होगा, ठीक है। तो जैसे ऑटोबायोग्राफी कहेंगे उसी तरह ये भी है हैजियोग्राफी जो है। तो यहाँ पे स्पेशलिटी ये है बेटा कि वो बस नैनर एंड अलवर्स की लाइफ स्टाइल के बारे में था। तो कोई बात नहीं, आप लोग घबराएंगे नहीं, पहले वाले वीडियो से इस वीडियो को रिलेट करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। और कहीं भी अगर डाउट होता है, बाय the way कुछ मुँह से आ, नहीं समझ में आया होगा, मैंने कुछ ऐसा बोल दिया, तो आप उसको पूछ सकते हैं कमेंट के थ्रू, कॉल करके क्लास टाइम में पूछ सकते हैं, ठीक है। तो अभी हम पढ़ेंगे common teachings of Bhakti saints. Bhakti saints के जो कुछ साधारण से ज्ञान थे उसको सीखना है, वो कौन कौन से थे, इंपॉर्टेंट है, इसको पढ़ लेते हैं, फिर इसके आगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में पढ़ते हैं, जिससे ज़्यादा कॉम्प्लेक्सिटी नहीं होगी बेटा। There is only one God and the different religions are the different paths through the same God, which also nirgun और formless can also can be felt. अब देखिए, ये जो भक्ति सेंट थे इनका कहना था कि केवल एक भगवान है, भगवान का कोई बहुत सारा रूप नहीं होता है। आ, हम कह सकते हैं कि निराकार प्रभु की हमको प्रार्थना करनी चाहिए और उस फॉर्मलेस यानी कि जिसका कोई रूप नहीं है, निर्गुण काव्य धारा सगुण काव्य धारा आपने पहले देखा था ना, तो वो, वो भगवान जिसका कोई रूप नहीं है उसको हमको फील करना चाहिए, महसूस करना चाहिए। और कुल मिला के इनका कहने का मतलब था कि अलग-अलग धर्म के लोग, अलग-अलग धर्म के रास्ते पर चलने वाले लोग कुछ भी माने, भले ही अलग-अलग फॉर्म के गॉड की पूजा कर रहे हैं, लेकिन ओरिजिनल में भगवान क्या है, एक है, ठीक है। दूसरा पॉइंट कहता है God can not be reach through meaningless rituals, both through love devotion but through love devotion and purity of heart.
इन्होंने कहा कि भगवान जो है वो बहुत तरह के रिचुअल्स, जैसे हम चिल्ला चिल्ला के पूजा कर रहे हैं, मंत्र गा रहे हैं, हवन कर रहे हैं, इससे नहीं भगवान को हम पा सकते हैं। भगवान को पाने का या भगवान की भक्ति करने का रास्ता यह है कि हम प्रेम करें, हम भक्ति करें, सच्चे हृदय से रहें। हमारा हार्ट क्या होना चाहिए? प्योर होना चाहिए, छल कपट या किसी की बुराई नहीं होनी चाहिए हमारे अंदर, ठीक है। दूसरा पॉइंट ये कहता है, तीसरा point, all human beings are born equal and there is no high और लो कास्ट। सारे ह्यूमन बीइंग जो भी आदमी हैं वो सब बराबर हैं, क्योंकि कोई हाई और लो कास्ट का नहीं है, ठीक है। कोई जन्म से नहीं ऊंची जाति और नीची जाति का होता है, सबके बॉडी में सेम ब्लड है, सब लोग सेम ही हैं। ऐसा नहीं होना चाहिए कि वो ब्राह्मण शूद्र वैश्य, ये जो वर्ण विचार था इसको गलत बताया इन लोगों ने। Next, salvation can be attained through knowledge, ज्ञान मार्ग, ठीक है, which can be acquired through a guru who is essential for a bhakt. ऐसा बताया गया। सॉल्वेशन, सॉल्वेशन मीन्स मोक्ष अगर पाना है, मुक्ति अगर आपको पाना है तो इसके लिए क्या होना चाहिए? ज्ञान मार्ग का होना बहुत ज़रूरी है। और ज्ञान मार्ग कैसे मिलेगा? गुरु के थ्रू। किसी के पास अगर कोई गुरु है और फिर उसका जो भक्त होगा अपने गुरु के बताए हुए रास्ते पर वो चलेगा, तो ये क्या होगा? ज्ञान मार्ग कहलाएगा, जिससे मुक्ति मिल सकती है। नेक्स्ट है बेटा, music is central to the concept of bhakti. भक्ति के लिए जो म्यूजिक है, संगीत को एक साधन बनाया गया भक्ति करने का, ऐसा कहना था भक्ति सेंट्स का, ठीक है। तो इन शॉर्ट इन लोगों की क्या बातें थी, इन्होंने क्या कहा, हम अगर ऐसे आंसर पूछ ले या कुछ भी तो क्या लिख सकते हैं। कॉमन टीचिंग थी इसकी कि डिफरेंट रिलीजन के लोग जो हैं डिफरेंट रास्ते पे चल रहे हैं, लेकिन भगवान क्या है, एक है। इन्होंने बताया कि ईश्वर एक है और हमको निर्गुण काव्य धारा, यानी कि जो होम फॉर्मलेस भगवान है, फॉर्मलेस गॉड है, जिसका कोई रूप नहीं है, उसमें विश्वास करना चाहिए, ठीक है। और उसे हम लोग हर जगह महसूस कर सकते हैं। भगवान को हम लोग कह सकते हैं आडंबर करके, दिखावा करके नहीं पा सकते हैं, लव, डिवोशन और हार्ट की प्योरिटी से पा सकते हैं। सारे ह्यूमन क्या है, बराबर हैं और कहीं भी ऊंच नीच की भावना नहीं है, कोई जन्म से ऊंची या नीची जाति का नहीं होता है। मोक्ष पाना है तो उसके लिए ज्ञान मार्ग होना चाहिए। और ज्ञान मार्ग कैसे मिलेगा बेटा? गुरु होना चाहिए हमारे पास। गुरु जो होगा वो हमको सही सही ज्ञान की बातें बताता है। और एक बात इन्होंने लास्ट में जो बताई कि ईश्वर तक पहुंचने का एकमात्र साधन क्या है? संगीत है। म्यूजिक, म्यूजिक को इन्होंने सीधा कनेक्शन बताया कि इससे हम गॉड से कनेक्ट हो सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में I hope कि मैं इस चैप्टर को फिनिश कर दूंगी और आज आपको जो भी प्रॉब्लम्स हुई होंगी तो कल के वीडियो में फिर से सारी चीज़ें रिवाइज करके आपको सारी चीज़ें क्लियर करवा दूंगी, ठीक है। Thank you.